दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अपने instagram अकाउंट में यहां पर इस तरह से discover people वाला option कैसे लाए। अगर आपके instagram अकाउंट में यहां पर इस तरह से discover people वाला option शो नहीं हो रहा है तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram अकाउंट में यहाँ पर इस तरह से discover people वाले option को कैसे लेकर आ सकते हैं। तो मेरे पास काफ़ी सारी कमेंट आ रही है कि हमारे instagram अकाउंट में discover people वाला option शो नहीं हो रहा है। तो आज की इस video में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अपने instagram अकाउंट में यहाँ पर इस तरह से discover people वाले option को कैसे ला सकते हैं और इस option को यूज़ कैसे करते हैं। तो दोस्तों, discover people के थ्रू आप किसी के भी मोबाइल नंबर से उसकी जो instagram आईडी है वो आप पता लगा सकते हैं। तो इसके लिए आपको discover people में जाना है और discover people में जाने के बाद आपने अपने मोबाइल में जितने भी नंबर सेव किए होंगे तो उनमें से जिस किसी ने भी अपने मोबाइल नंबर से instagram अकाउंट बनाया होगा तो वो सभी instagram अकाउंट आपको यहाँ पर इस तरह से दिखाई देंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपने मोबाइल में जितने भी नंबर सेव किए हैं तो उनमें से जिस जिसने भी अपने मोबाइल नंबर से अपना instagram अकाउंट बनाया है तो वो सभी instagram अकाउंट मुझे यहाँ पर इस तरह से शो हो रहे हैं। तो इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram अकाउंट में यहाँ पर इस तरह से discover people वाले option को कैसे लेकर आ सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको discover people वाला option तभी शो होगा जब आपका instagram अकाउंट या तो बिजनेस अकाउंट होगा या फिर वो प्रोफेशनल अकाउंट होगा। अगर आपका instagram अकाउंट पर्सनल है तो यहाँ पर आपको discover people वाला option शो नहीं होगा। तो इसके लिए आपको अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना है। तो आज की इस video में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और जब आप अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला option दिखाई देगा। जैसे अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट किया हुआ है, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पर discover people वाला option दिखाई दे रहा है। तो इसी तरह से आपको भी अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मेरा सेकंड वाला instagram अकाउंट है और आपको यहाँ पर इस अकाउंट में discover people वाला option शो नहीं हो रहा होगा, क्योंकि ये जो instagram अकाउंट है वो पर्सनल है। तो आपको भी अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना है। तो अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कैसे कन्वर्ट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ से अपने instagram अकाउंट को फिर से पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं फिर से आपको अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो instagram अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो चुका है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऊपर थ्री लाइन दिखाई देगी, आपको थ्री लाइन में जाना है और थ्री लाइन में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो यहाँ से आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाना है और सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स। तो यहाँ से आपको अकाउंट टाइप एंड टूल्स में जाना है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट और ऐड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट। तो यहाँ से आपको स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ से स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको तीन चार बार कंटिन्यू पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको कोई भी एक कैटेगरी चूज़ कर लेनी है, जिस कैटेगरी की रील या फिर पोस्ट आप अपने instagram अकाउंट में अपलोड करना चाहते हैं तो उस कैटेगरी को आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ से कोई भी एक कैटेगरी चूज़ कर लेता हूँ, देन आपको डन पे क्लिक कर देना है और डन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, क्रिएटर और बिजनेस। तो आपको क्रिएटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, देन आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपका जो instagram अकाउंट है वो प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि मेरा जो instagram अकाउंट है वो प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट हुआ है या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो instagram अकाउंट है वो प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट हो चुका है। तो आपको भी इसी तरह से अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से discover people वाला ऑप्शन शो होगा और आप यहाँ से किसी के भी मोबाइल नंबर से उसका instagram अकाउंट पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये छोटी सी जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।